ठीक है, अब फिर आते हैं हम लोग Bit Plane Compression. देखिए Bit Plane Compression पढ़ने के लिए बिट प्लेन स्लाइसिंग आना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको बिट प्लेन स्लाइसिंग नहीं आती तो आप लोग Bit Plane Compression नहीं समझ पाएंगे, ज़रा सा भी नहीं समझ पाएंगे Bit Plane Compression. Bit Plane Compression जो है बिना बिट प्लेन स्लाइसिंग के आप लोग नहीं समझ सकते, इसलिए जो है ये बिट प्लेन स्लाइसिंग थोड़ा ध्यान से समझिएगा। अब, अब देखिए क्या करना है हमें। Bit Plane Compression में क्या होता है, फर्स्ट पहली चीज़ तो ये एक लॉसी डेटा कंप्रेशन है, लॉसी डेटा कंप्रेशन यानी इसमें हमारा कोई भी कुछ भी इंफॉर्मेशन लॉस होगी, हमारी थोड़ी इंफॉर्मेशन या थोड़ा डेटा हमारा लॉस होगा ही होगा, इसीलिए हम लोग इसको क्या बोलते हैं, लॉसी डेटा कंप्रेशन। देखिए उसको कैसे करते हैं हम लोग। देखिए एक एग्जांपल हमने बनाया है। पहली चीज, this is a lossy data compression. एक एग्जांपल हमें इस पे सॉल्व करेंगे। एक ये हमारी इमेज है, ठीक है, एक ये हमारी इमेज है, इस पे हम लॉसी डेटा कंप्रेशन और फिर डीकम्प्रेशन अप्लाई करेंगे। क्या करेंगे, पहले इस पे कंप्रेशन लगाएंगे, फिर हम लोग फिर उसको ओरिजिनल फॉर्मेट में कन्वर्ट करेंगे, फिर देखेंगे कितना डेटा हमारा लॉस हुआ। और, और एक चीज़, इस एग्जाम्पल में हम लोग केवल एमएसबी, केवल एमएसबी कंसीडर कर रहे हैं। In this example the MSB alone is considered and encoded. केवल हम एमएसबी वैल्यू कंसीडर करेंगे, यानी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट कंसीडर करेंगे। ठीक है, स्टेप फर्स्ट क्या दिया हुआ है इसमें, स्टेप फर्स्ट दिया है obtain binary equivalent of the values in an image. जो जितनी भी हमारी इमेज दी, इमेज की वैल्यू है उसको हम लोगों ने बाइनरी में कन्वर्ट कर लिया सिंपली। इसमें कोई किसी को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, हमने केवल यहाँ इमेज को बाइनरी में कन्वर्ट किया हुआ है। फिर स्टेप टू क्या हमारा, एक्सट्रैक्ट द एमएसबी।
सिंपली। अब इसी बाइनरी इक्विवेलेंट में एमएसबी एक्सट्रैक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि हम लोग केवल एमएसबी कंसीडर कर रहे हैं। <clears throat> देखिए बिट प्लेन स्लाइसिंग में आपको गिवन होगा कि आप लोग कंसीडर क्या करें, एमएसबी कंसीडर करें या एलएसबी कंसीडर करें या बीच के कोई और बिट कंसीडर भी कर सकते हैं, या दो या तीन बिट साथ में कंसीडर कर सकते हैं। सपोज करिए कि हमने एलएसबी कंसीडर किया प्लस टू बिट कंसीडर किया, या थ्री बिट कंसीडर किया, या एमएसबी कंसीडर किया प्लस सिक्स बिट कंसीडर किया, सेवन बिट कंसीडर किया, या केवल एमएसबी किया, केवल सिक्स बिट किया, ये कुछ भी कर सकते हैं हम। जैसा कि हमारा एग्जाम्पल में गिवन होगा उसी के अकॉर्डिंग हम लोग कंप्रेशन करेंगे। इस एग्जाम्पल में केवल एमएसबी कंसीडर करने के लिए कह रहा है, तो हम लोग केवल एमएसबी एक्सट्रैक्ट करेंगे। अब यहाँ पे इसकी एमएसबी क्या है, वन। इसी तरीके से इसकी zero zero one zero one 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 zero zero one, इसी तरीके से सबकी हमने क्या किया, एमएसबी कंसीडर कर लिया, एक्सट्रैक्ट कर लिया। इसको हमने लिख लिया इसी, इसी फॉर्मेट में, ठीक। और स्टेप थर्ड क्या हमारा, rearrange the MSB values such that each row contain eight columns और एट बिट। इसको अब हमें रीअरेंज करना है। क्या करना है, रीअरेंज करना है। कैसे रीअरेंज, कैसे रीअरेंज करना है कि हमें एक कॉलम में केवल एट बिट रहे, तो सॉरी ईच रो में केवल एट कॉलम हो। ये हमारे कितने हो गए, एट कॉलम में कंसीडर है हमारे एट कॉलम, या ये सिंपली कह लीजिए एट, एक रो में एट बिट हो। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास इमेज, इमेज का साइज क्या है, टोटल नंबर ऑफ बिट्स कितने हो गए, one two three four five six, six into three total eighteen. अब हमें क्या करना है, एट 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 बिट के फॉर्मेट में लिखना है। अब चाहिए हमें कितने, <clears throat> चाहिए कितने, इमेज में पिक्सल, टोटल हमारा पिक्सल हमें एटीन, हमें रीअरेंज करना है एट बिट के फॉर्मेट में, हमें चाहिए ट्वेंटी फोर, ठीक। एट हर एक पिक्सल में होंगे एट एट एट, ये हो जाएंगे ट्वेंटी फोर, लेकिन हमारे पास है केवल एटीन। तो हम क्या करेंगे, ज़ीरो की पैडिंग कर देंगे जितने भी चाहिए। पहले तो हम इसी हिसाब से अरेंज कर लिए, जैसे ज़ीरो, ये इधर थोड़ा ध्यान से देखिएगा, सिक्स तो यहाँ तक हम लोग लिख सकते हैं, ये सिक्स हो गया। अब फिर वन यहाँ से हमने स्टार्ट किया, वन ज़ीरो, फिर वन दो डबल ज़ीरो वन, फिर ट्रिपल वन, ट्रिपल वन हो गया, फिर zero zero double one double one, और यहाँ पे फिनिश, यहाँ पे एटीन फिनिश हो गए, लेकिन हमारे इतने एम्प्टी रह जाते हैं। तो हम क्या करेंगे, इतने जीरोस की पैडिंग कर देंगे हम लोग। ठीक, हमारा ये कंप्लीट हो गया मैट्रिक्स हमारी, या कह या कह लीजिए कंप्लीट हमारा ये फॉर्मेट जो है कंप्लीट हो गया। अब क्या करना है, स्टेप फोर में क्या करना है, इसी को बस अब हमें डेसिमल में कन्वर्ट कर लीजिए बस, और कुछ नहीं करना है, बस इसी को डेसिमल में कन्वर्ट कर लीजिए। हमारी ये बिट हुई, हमने डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया सिंपली, तो आ गया 137, इसको हमने डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया 158, ये हो गया 192। यही हो गई हमारी कंप्रेस्ड इमेज। पहले कितनी वैल्यू थी, ये इतने सारे हमारे थे, ये है अनकम्प्रेस्ड इमेज। फिर हमने Bit Plane Compression अप्लाई किया, हमारी इमेज हो गई ये। अब देखिए, अब अब हमें क्या करना है, डिकम्प्रेस इसको फिर, यानी इसको अनकम्प्रेस करना है फॉर्म। देखिए ये हमारी कंप्रेस्ड इमेज आई थी, उसी को हमने कंसिडर किया हुआ है। ये हमारी कंप्रेस्ड इमेज, कंप्रेस्ड डेटा है हमारा, कंप्रेस्ड डेटा है। स्टेप फर्स्ट में क्या करेंगे, इसको हम जस्ट बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेंगे, जैसा कि हम लोगों ने किया था। बाइनरी टू इसमें किया था हम लोग, फिर अगेन डेसिमल टू बाइनरी में कन्वर्ट कर लिए। हर एक रो में एट बिट हो गए, एट बिट और यहाँ एट बिट या एट कॉलम कह लीजिए। फिर क्या थे, स्टेप टू क्या है, रिमूव एक्स्ट्रा जीरोस। जो हम लोगों ने पैडिंग की हुई थी जीरोस की, उसको हम लोग एक्स्ट्रा जीरो रिमूव कर देंगे। ठीक है, हमने यहाँ से लेके रिमूव कर दिए हैं, इस रेंज के जीरोस जो है रिमूव कर दिए। स्टेप थ्री क्या स्टेप थ्री क्या है, reshape the matrix to size of the original image. अपनी ओरिजिनल साइज के अकॉर्डिंग इसको रीशेप कर देंगे। ठीक है, रीशेप हमने कर दिया।
रीसेप हो गया हमारा ये। फिर क्या है, pre allocate a matrix same size of original image. देखिए यहाँ पे है वन बिट, वन बिट पर पिक्सल, होना कितना चाहिए, एट पिक्सल, ठीक। तो हमने सिंपली क्या किया, सबको एट पिक्सल में कन्वर्ट कर लिया, एक one bit to eight bit pixel. यहाँ पे वन बिट पर पिक्सल था, अब हम क्या करेंगे, वन बिट पर पिक्सल कन्वर्ट कर लेंगे। वही हमने नेक्स्ट स्टेप में किया है, इसी में लिखा हुआ है। ये देखिए हमने जो वन आया था उसको हमने कन्वर्ट, वन को हमने ये हो गया एट बिट फॉर्मेट में। ज़ीरो था वो ज़ीरो ही रह गया, ये ज़ीरो आया था ज़ीरो हो गया, ज़ीरो जहाँ पे वन आया था वन ज़ीरो ज़ीरो, और ये जो जो ज़ीरो है उसको एट टाइम ज़ीरो हमने कर लिया, यानी एट बिट पर पिक्सल के हिसाब से पहले था उसको हमने चेंज करके एट बिट पर पिक्सल में कन्वर्ट कर लिया, ठीक। स्टेप फाइव क्या है, डिस्प्ले द फाइनल डेटा. बस यही हमने जो किया था उसी को हमने फिर अगेन डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया। इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ये इसकी वैल्यू हो जाएगी वन ट्वेंटी एट। देखिए इधर देखिए, इसकी पिक, इस, इसकी वैल्यू हो जाएगी वन ट्वेंटी एट और ज़ीरो वाली की तो ज़ीरो रहेगी ही। तो डेटा क्या हो गया हमारा one twenty eight zero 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 one twenty eight, ये हो गए हमारे uncompressed image. Bit plane compression में क्या किया हमने, पहले कंप्रेस किया, फिर अनकम्प्रेस करके हमने ओरिजिनल फाइनल डेटा को या फाइनल इमेज को हमने डिस्प्ले कर दिया। बस देखिए ये कई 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 जगह पे हमारे पिक्सल ज़ीरो आ रहे हैं, तो इसमें जो है इसको पहले ही बताया गया है कि ये क्या है, लॉसी डेटा कंप्रेशन है। तो उस जगह के जो है डेटा हमारा लॉस हो गया। ये हो गया आपका Bit Plane Compression.